हेलो फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का स्वागत है फिर से एक बार मेरे channel life of Shivani Mitra के और एक नए वीडियो में। आज मैं ब्लॉग वीडियो शूट नहीं कर रही हूँ। देखिए आज कितना सुंदर मौसम है और आसमान में बादल दिख नहीं रहा है कैमरे में। <laughs> तो मैं थोड़ा बहुत मतलब इधर से घूम रही हूँ, देखिए खेतों के अंदर से। और अभी है ना कभी भी बारिश हो सकती है ऐसा लग रहा है। तो आज मैं आप लोगों के साथ कुछ ऐसी बातें शेयर करने वाली हूँ कि मेरे हस्बैंड ने मुझे मना तो किया था कि ये सारी बातें दूसरों के साथ मत शेयर करना, पर फिर भी मैं कर रही हूँ और मुझे अच्छा लगता है, इस वजह से शेयर करती हूँ मैं। फ्रेंड्स, बैकग्राउंड भी बहुत अच्छा है और मौसम भी बहुत अच्छा है, तो मैं सोच रही हूँ कुछ अच्छी बातें किया जाए ताकि मुझे भी अच्छा लगे और मुझे बोलते हुए भी अच्छा लगे और आप लोगों को भी अच्छा लगे, क्योंकि आप लोगों ने मेरे मतलब ब्लॉग्स में रोज़ रोज़ एक जैसा ही ब्लॉग आ रहा था, तो इसी वजह से मैं सोच रही हूँ कि कुछ अलग बोलूँ, आप लोगों के साथ कुछ अलग शेयर करूँ। तो ये सारी बातें मैं शेयर करने वाली नहीं थी, फिर भी मैं सोच रही हूँ कर देती हूँ। तो दिशानी के पापा के बारे में मैं बोलना चाह रही थी आप लोगों के साथ कि दिशानी के पापा ने फर्स्ट टाइम मुझे कब देखा था, उन्होंने मुझे देखा कब था और उन्होंने मुझे पसंद किया था कि सिर्फ उनके घर वाले ही पसंद किए थे मुझे। तो मैं आप लोगों को सीधे सीधे ये बोलूँगी कि दिशानी के पापा ने मुझे फर्स्ट टाइम कब देखा। तो आप लोगों को और भी वीडियो में पता तो चल ही गया है बहुत सारी बातें, तो मैं सोच रही हूँ ये भी बता दूँ। तो दिशानी के पापा का जब मतलब उनके वहाँ से हमारा और उनका स्टेट तो अलग है, मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था। तो ऐसे तो हम लोग बिल्कुल अनजान थे, दोनों फैमिली एक दूसरे से अनजान थे। अब मैं बहुत अटकूँगी क्योंकि मैं ये सारी बातें करते हुए बहुत ज़्यादा अटक जाती हूँ और तो तो करती रहती हूँ। <laughs> मुझे हंसी भी आ रही है। <laughs> तो हुआ ये था कि मतलब दिशानी के पापा के घर से जब रिश्ता आया था तो उन लोगों ने मुझे नहीं देखा था किसी ने, और हम लोगों ने भी उनको नहीं देखा था। बस बीच के कुछ लोग थे जिन्होंने बोला कि हाँ एक अच्छी सी लड़की है और उनका फैमिली भी अच्छा है, तो आप लोग देख लो। तो ऐसा करके तो दिशानी के मतलब दादाजी जो थे तो उन्हों उनको मतलब किसी ने मेरे पापा का नंबर दिया था, तो उन्होंने मेरे पापा से बात किया। सबसे पहले उन्होंने मुझे भी नहीं देखा था और हम लोगों ने भी उनको नहीं देखा था, तो बस जस्ट बात हुई थी हम लोगों के बीच, मतलब मेरे पापा उनके पापा के बीच में तो बात हुई। अब बात होने के बाद मेरे पापा ने बोला ठीक है लड़की देखना चाहते हो तो लड़के का फ़ोटो भेजो, सबसे पहले आप लोग लड़के का फ़ोटो भेजो। तो अब घर पे, हमारे घर पे हुआ ये था, उस टाइम किसी के पास, मेरे मम्मी के पास, पापा के पास एंड्रॉयड फ़ोन नहीं था। फ़ोन था एंड्रॉयड तो मेरे भाई के पास था और मेरे पास था। तो मेरे भाई और भाई घर पे नहीं था, वो कोलकाता गया हुआ था, तो घर पे कोई नहीं था, तो मैं ही थी। अब मेरा ही फ़ोन बचा था उस टाइम। <laughs> ऐसा हुआ कांड, तो मेरा ही फ़ोन बचा हुआ था उस टाइम। और फिर मतलब अब उन्होंने बोला कि किसके फ़ोन में फ़ोटो भेजे, तो मेरे पापा इतने कॉन्फिडेंस थे मुझे लेके कि उन्होंने मेरा नंबर दे दिया। अब उनके घर से भी शायद क्या हुआ पता नहीं, उनके घर से भी मतलब दिशानी के पापा ने फ़ोटो भेजा मेरे फ़ोन में। अब मेरे फ़ोन में जब फ़ोटो भेजा तो उन्होंने मेरा डीपी देख लिया था, मेरे डीपी में जो फ़ोटो लगा हुआ था वो फ़ोटो देख लिया, तो उनको पता लग गया था कि यही लड़की है। हालांकि मैंने उनको फ़ोटो भेजा नहीं था। अब उनका जब फ़ोटो भेजा मेरे पास, तो सच बोलूँ पापा ने मुझे बताया था कि ऐसा एक लड़के का फ़ोटो मतलब भेजेंगे फ़ोटो, मुझे पता चल गया था, बात हो रही थी तो ऐसे पता चल जाता है, तो मुझे भी ऐसे ही पता चल गया था। अब लड़के का जब मैंने फ़ोटो देखा तब आप लोग मानोगे नहीं, मेरा एक्सप्रेशन कुछ ऐसा था कि इतना मोटा लड़का, वो भी मेरे लिए। मैंने यही सोचा था कि कुछ भी हो, मोटे लड़के से तो मुझे शादी नहीं करनी है, बिल्कुल भी नहीं करनी है। तो ना मैं धीरे से मम्मी के पास गई किचन में और जाके बोला, मम्मी देखो पापा ने इतना मोटा लड़का देखा है। तो मम्मी ने भी देखा और देखते से ही बोला कि अरे देखने से क्या हो जाता है, देखने से शादी थोड़ी ना होती है, ऐसा करके। तो ऐसे ऐसे मुझे पागल बनाया गया। तो फिर जाके हुआ ये कि अब दिशानी के पापा को मेरा डीपी देखा तो वो शायद कंफर्म थे या नहीं थे कि यही लड़की है, पर उन्हें नहीं पता। पर उस टाइम से उनका मेरे पास मैसेज पे मैसेज, मैसेज पे मैसेज, बस एक ही चीज़, तुम बहुत सुंदर हो, ये वो फलाना ढिकाना, पूरा मुझे पटाने के प्लान में <laughs> देसी भाषा में बोलूँ तो पटाने के प्लान में थे पूरा। और वो मुझे बार बार मैसेज किए जा रहे, किए जा रहे। मतलब उस टाइम ऐसा था कि त्यौहार एक भी छूटता नहीं था, मतलब त्यौहार में विश तो करेंगे ही, हालांकि अब नहीं करते हैं, पर उस टाइम त्यौहार में बहुत विश करते थे। और हर त्यौहार में मतलब लड़का देखने के बाद, मतलब हम लोगों की देखने के बाद फिर वो लोग देखने आए मुझे पाँच छः, चार पाँच महीने बाद, फिर जाके मैंने उनको देखा। ऐसा तो मतलब बहुत सारा टाइम था बीच में। तो उन्होंने मुझे मैसेज पे मैसेज, लेकिन सच में मैंने कभी भी उनका मैसेज का कोई रिप्लाई नहीं दिया। इतना मैसेज करते थे, इतना मैसेज करते थे, लास्ट बार मैंने बस इतना सा बोला था कि मुझे मैसेज मत करना, <laughs> बस यही बोला था मैंने कि मुझे मैसेज मत करना। पर वो फिर भी मुझे यही बोलते थे कि नहीं हमारी शादी की बात चल रही है तो बात तो करनी चाहिए ऐसे करके। तो मैं सोचती थी शादी की बात कहाँ चल रही है, अभी तक चली नहीं है। तो इतना मैसेज करते थे। और उन्होंने उनको मेरी डीपी देख के, मतलब मुझे देखने के बाद उन्होंने मुझसे पूछा भी था कि ये डीपी में आप ही हो, मतलब आपका फ़ोटो है। तो मैंने बोला था कि हाँ, मैंने हाँ या ना में एक दो बार आंसर दी थी। तो उन्हें मैंने बोला था कि हाँ ये मेरा ही नंबर है, मतलब मेरा ही, सॉरी मेरा ही फ़ोटो है। मम्मी को यही बोला, अगर लड़का ये हुआ ना मम्मी तो मैं नहीं करने वाली शादी।
पर फिर लास्ट में तो मुझे करनी ही पड़ी। खैर तो ये ये बहुत सारी ऐसी चीज़ें हुई और वो मुझे फ़ोटो में देख के इतना ज़्यादा पसंद किए थे। हालांकि उनके घर पे सब लोगों ने मुझे पसंद किया था, अरेंज मैरिज थी, मैंने आप लोगों को बताया ही है। तो उनके घर पे सब लोगों ने मुझे पसंद किया था, उनकी मम्मी ने, सब लोगों ने पसंद किया था। हाँ, बाद में उन लोगों की पसंद बदल गई मुझे, मतलब मैं घर पे जाने के बाद जो भी हुआ, खैर वो बात पुरानी बातों में मैं जाऊंगी नहीं। तो ये सब कुछ हुआ। तो वो सारी पुरानी चीज़ें मैं याद करती हूँ तो मुझे बहुत ज़्यादा हंसी आती है कि, लेकिन हाँ, दिशानी के पापा अब उतने मोटे नहीं हैं जितने मोटे मतलब शादी के टाइम थे, बहुत ज़्यादा मोटे थे। अभी तो वो फिट हो गए हैं मेरी नज़र, उनके हिसाब से, मेरे हिसाब से तो वो फिट हो गए हैं, लेकिन उस टाइम बहुत ज़्यादा मोटे थे और बहुत ज़्यादा अजीब ही लगते थे, पता नहीं उस टाइम ही इतने अजीब लगते थे। तो मैंने तो फर्स्ट टाइम देख के यही बोला था कि मुझे तो भैया इतने <laughs> मोटे लड़के से शादी नहीं करनी ऐसे। तो मैंने फिर जाके जब वो लोग मुझे देखने आए यहाँ पे, फिर जाके आगे की बातें, तो यहाँ पे जब देखने आए तो मेरे हस्बैंड ने सोचा था कि फ़ोटो में देखा है लड़की तो शायद आजकल फ़िल्टर विल्टर का ज़माना है और फ़ोटो में मतलब एडिटिंग करने के बाद <laughs> सारी लड़कियाँ सुंदर ही दिखती है, तो उन्होंने क्या पता कुछ ऐसा भी सोचा था। तो उन्होंने यही सोचा था कि शायद ऐसी नहीं होगी, सामने से कुछ मतलब अलग ही होगी। और पर जब पाँच तीन चार, मुझे इतना याद नहीं है, खैर मैं थोड़ा सा मतलब ऊपर नीचे बोलूँ तो चार पाँच महीने बाद फिर जाके जब वो आए मुझे देखने, तो देखने आए तब तो ये मेरा एक्सप्रेशन था। मैंने फ़र्स्ट बार उनको फ़ोटो में देख के एकदम रिजेक्ट कर दिया था और उन्होंने फ़र्स्ट बार मुझे फ़ोटो में देख के उन्होंने अपने मन ही मन में सोच लिया था कि शादी इसी लड़की के साथ करनी है। हालांकि उनके लिए बहुत सारी लड़कियां देखे थे उनके घर पे, मेरे लिए पहले इतने लड़के नहीं देखे थे क्योंकि उस टाइम इतना सोचे नहीं थे हम लोग, मे-, मेरे घर वाले इतना सोच नहीं रहे थे कि अभी इसी साल शादी करवाएंगे। पर उनके घर से बहुत सारी लड़कियों, बहुत सारी लड़कियां देखी थी और बहुत सारी ल-, लड़कियों को रिजेक्ट भी किया था क्योंकि उनके हिसाब से नहीं मिल रही थी कोई लड़की। तो जब मुझे देखा तो उन लोगों को सबको पसंद आया था। इस बीच में मेरे से बहुत मैसेज करते थे, मैसेज बहुत मैसेज करते थे वो मुझे। हालांकि अभी अगर मैं उनको बोलूँ तो वो एक्सेप्ट नहीं करते हैं, मेरे सामने तो कभी नहीं करते हैं कि हाँ मैंने किया था, मेरे सामने एक्सेप्ट करते ही नहीं है। लेकिन उन्होंने बहुत मैसेज किया था मुझे। और इस बीच में मेरे पापा और मतलब दिशानी के जो दादाजी थे, तो दादाजी से, उम, मतलब मेरे पापा की बात होती थी। तो फिर जाके उन लोगों का डेट वेट फिक्स हुआ तो वो लोग मुझे देखने आए जब घर पे, तब भी मतलब तब भी मेरे घर वालों ने मुझे यही बोला कि देखने आने से शादी नहीं होती। मतलब मुझे लास्ट तक यही बोलते रहे और शादी फिक्स करके आ गए। तो वो लोग जब आए तो आने के बाद जब दिशानी के पापा हमारे घर पे आए तो घर पे बैठे थे। तो सच बोलूँ तो मैं मतलब घर से निक मतलब रूम में थी और उनके पास मेरा नंबर तो शुरू से ही था। तो वो मुझे बार बार मैसेज कर रहे थे कि तुम कहाँ हो, दिख नहीं रही हो, तुम कहाँ हो, दिख नहीं रही हो। और मैं खिड़की में से दिशानी के पापा को देख के मैं बाहर नहीं आ रही थी, मुझे इतनी शर्म आ रही थी, मैं बिल्कुल बाहर नहीं आ रही थी क्योंकि और उनको इतनी शर्म बरम है नहीं तो <laughs> वो मुझे मैसेज पे मैसेज किए जा रहे हैं और मैं सोच रही हूँ ये कैसा लड़का है कि मतलब मुझे मैसेज पे मैसेज किए जा रहा है कि बाहर निकलो बाहर निकलो करके ऐसे। और मैं बाहर नहीं निकल रही थी, मैं दुपक्के के अंदर ही बैठी थी चुपचाप। मैं सोची थी मैं क्या करूँगी, सामने जाऊँगी, क्या करूँगी, कैसे बात करूँगी, और ऊपर से लड़का पसंद नहीं है, तो ये सारी चीज़ें। लेकिन हाँ, अभी लड़का इतना पसंद है, मतलब दिशानी के पापा अभी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। लेकिन आज की प्रेजेंट बात करूँ तो दिशानी के पापा के साथ मेरा रिलेशनशिप कुछ ऐसा ही है कि मुझे कभी एहसास ही नहीं होता है कि हम दोनों की शादी इन हालातों में ऐसे करके ये सारी चीज़ें करके हुई है। मुझे ऐसा लगता है कि हम लोगों ने लव मैरिज की है, क्योंकि बाद में जब, और सच में मैंने दोनों मतलब एक्सपीरियंस फील किया है कि मतलब लव मैरिज और अरेंज मैरिज, क्योंकि मेरे साथ हुआ ही कुछ ऐसा है कि मैंने लव मैरिज भी, लव मैरिज में क्या होता है वो भी मैंने मतलब कर लिया है, और मतलब अरेंज मैरिज में क्या सुख है वो भी देख लिया है, और लव मैरिज में क्या सुख है वो भी देख लिया है बोला जाए तो। क्योंकि आप लोगों को मेरी दूसरी वीडियो में तो मैंने बताया ही है कि मतलब अरेंज मैरिज करके क्या क्या हुआ मेरे साथ, और फिर जाके हम दोनों एक हुए तो कितना संघर्ष करके एक हुए। जैसे कि मतलब हम दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं और मतलब घर वालों के ख़िलाफ़ जाके शादी कर रहे हैं, तो ये सारी मतलब एक्सपीरियंस मतलब मैंने कर लिया है कि लव मैरिज में क्या होता है, अरेंज मैरिज में क्या होता है। और आज की प्रेजेंट बात करूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि दिशानी के पापा के साथ मेरी लव मैरिज ही है, क्योंकि हम दोनों का रिलेशनशिप जो है वो मतलब अगर अरेंज मैरिज अगर सही से चलती ना तो शायद इतना मजबूत रिलेशनशिप नहीं होती, बल्कि मतलब इतना सब कुछ होने के बाद आज जो हमारा रिलेशनशिप इतना मतलब स्ट्रॉन्ग है, ये शायद ये सारे उतार चढ़ाव नहीं आते तो शायद ही इतना स्ट्रॉन्ग बनता। आज के डेट पे मतलब ऐसा है कि मतलब हम दोनों को एक दूसरे के ऊपर मतलब इतना ही मतलब भरोसा, प्यार सब कुछ है मतलब। तो इसी वजह से मैं सोचती हूँ कि इतना सब कुछ होने के बाद भी चलो अच्छा ही हुआ कि आज हमारा रिलेशनशिप जो है वो ऐसे मतलब मजबूत है कि अब इसे इसका टूटने का कोई वो नहीं है कि कुछ होगा या फिर।
तो फर्स्ट टाइम दिशानी के पापा ने मुझे फ़ोटो में ही देखा था और फ़ोटो में देख के ही उन्होंने मुझे पसंद किया था। और मैं अकेली ये सारी स्टोरी बता रही हूँ। मुझे ऐसा लगता है कि काश वो भी होते मेरे साथ <laughs> तो आप लोग उनकी भी बातें सुनते। पर वो शायद ही वीडियो में कभी आएंगे, मुझे नहीं लगता, मुश्किल से मना के कभी आए शायद, और नहीं भी आए, ऐसा भी हो सकता है। तो ऐसे करके फिर जाके जब वो हमारे घर आए तो हम दोनों फिर एक दूसरे को देखे। पर अब हम दोनों के एक दूसरे के बाद देखने के बाद भी और क्या-क्या हुआ, मतलब उनके जब हमारे घर पे आए, आने के बाद फिर हम, मैंने उनको जब मैं उनसे मिली, वो मुझसे मिले, आपस में मतलब लड़का और लड़की की बातें भी करवाते हैं। तो मेरी और उनकी भी बातें तो किसी ने करवाई नहीं थी, पर मतलब हो गई थी बातें कि मतलब हमारा घर तो आप लोगों ने देखा ही है, मतलब इतना बड़ा है, तो ऐसे घूमते फिरते ही बातें हो गई थी। तो क्या-क्या बातें हुई थी और क्या-क्या नहीं हुई थी, ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों को नेक्स्ट ब्लॉग में बताऊंगी, क्योंकि नहीं तो फिर ब्लॉग बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। ये सारी चीज़ें मैं अब बता रही हूँ आप लोगों के साथ। जब हुआ था तब मुझे बहुत गुस्सा आ रहा था, पर आज के डेट पे ये सारी चीज़ें मुझे अच्छा लगता है, वो सारी चीज़ें पुरानी चीज़ें मतलब सोच के, और अभी मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, हंसी आती है मुझे बहुत ज़्यादा। और दिशानी के पापा को मैं बहुत ज़्यादा चिढ़ाती हूँ बहुत सारी बातों को लेके, तो वो कभी भी एक्सेप्ट नहीं करते हैं कि हाँ ऐसा मैंने बोला था, ऐसा वो कभी भी एक्सेप्ट नहीं करते हैं। शायद वो सोचते होंगे कि ज़्यादा एक्सेप्ट करूँगी तो मुझे भाव चढ़ जाएगा। ये सब आप लोगों के साथ इसलिए शेयर किया है क्योंकि आप लोगों ने मेरी लाइफ की सारी मतलब दुख भरी कहानियाँ सुनी है, तो कुछ सबके लाइफ में अगर बहुत दुख भी हो तो थोड़ा बहुत अच्छा भी होता है। तो शायद उस टाइम मैं इसे अच्छा नहीं समझती थी, पर आज के डेट पे मैं इसे अच्छा समझती हूँ, इसीलिए मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है कि, कि मेरी लाइफ में कुछ अच्छी चीज़ें भी हुई थी। अच्छी चीज़ें हुई थी, बहुत ज़्यादा अच्छी चीज़ें भी थी मेरे लाइफ में, मतलब इतना ज़्यादा जितना बुरा था इससे ज़्यादा कुछ अच्छा भी था। जैसे कि जब दिशानी के पापा और मैं, हम दोनों मतलब वो मुझे दोबारा लेके गए थे, तो हम दोनों जब अलग से रहते थे आठ नौ महीने, तब दिशानी के पापा ने मुझे इतना मतलब खुशी दी है, एक तरह से बोला जाए, वो उन्होंने मुझे इतना घुमाया उस टाइम, मतलब नौ आठ नौ महीने हम लोग अलग से रहे तो हम दोनों बहुत खुश रहते थे उस टाइम। मतलब आठ नौ महीनों में मतलब उन्होंने मुझे इतना घुमाया कि हर जगह लेके जाते थे और इतना घुमाने लेके जाते थे कि मतलब दो साल में भी कोई इतना नहीं घुमा पाएंगे किसी को, लेकिन उन्होंने मुझे आठ नौ महीने में ही इतना घुमाया था। और मतलब हम, मैं और दिशानी के पापा हमेशा घूमते ही रहते थे वो नौ महीने। तो वो नौ महीने मेरे लाइफ के बहुत ज़्यादा अच्छे थे, क्योंकि हम दोनों बहुत ज़्यादा हैप्पी थे उस टाइम, खुश रहा करते थे और हमेशा घूमा करते थे। तो मुझे ना एक दो कमेंट ऐसा आया था कि दीदी आपने बहुत जगह घूम तो ली है, फिर आप बोलते हो कि मतलब कहीं गई नहीं आप मतलब हस्बैंड के साथ। तो वो तो तब गई थी मैं जब मतलब दिशानी के पापा मुझे लेके गए, मतलब तलाक हुआ, तलाक के बाद दोबारा लेके गए, हम लोग अलग से रहते थे, तब जाके दिशानी के पापा ने उस आठ नौ महीनों में मुझे बहुत ज़्यादा घुमाया था। लेकिन उसके बाद जब मैं ससुराल में फिर से गई थी तो बहुत ज़्यादा उस टाइम फिर कंडीशन ख़राब हुई थी, तो वो सारी चीज़ें मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है। तो मैंने आप लोगों के साथ बुरा बुरा शेयर किया है तो कुछ अच्छा भी शेयर कर रही हूँ, इसीलिए मैं आप लोगों को थोड़ा सा दिखा देती हूँ। देखिए गेहूँ बहुत ज़्यादा पक गया है, इसे काट सकते हैं, लेकिन कल रात और परसों रात बहुत ज़्यादा बारिश हुई थी, इस वजह से देखिए इसके अंदर अंदर फिर से गीला हो गया है। ऐसे ही बारिश होगी ना तो सब कुछ ख़राब हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आज मैंने बहुत सारी बातें कर ली है आप लोगों के साथ, अगर मैं और बातें करूँगी तो शायद वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो आज का ये वीडियो मैं यहीं पे एंड करती हूँ। मैं अगले वीडियो में आप लोगों को बताऊंगी कि दिशानी के पापा जब आए थे, आने के बाद फिर हमारे घर पे क्या-क्या हुआ था, हम दोनों के बीच में क्या-क्या हुआ था, हम दोनों में क्या-क्या बातें हुई थी, ये सारी चीज़ें। तो I hope कि आप लोगों को मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो। तो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें। फिर मिलूंगी एक नए ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय। आप लोग भी अच्छे से रहिए।